नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 16 नवंबर के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि आज के इस सत्र में हम किन-किन विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले CBI और ED को लेकर के जो एडिटोरियल आया है हम उसकी चर्चा करेंगे। पेगासस जांच को लेकर के जो एडिटोरियल आया है हम उसकी भी यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। इंडो-पैसिफिक में यूरोपीय संघ की क्या भूमिका हो सकती है उसको लेकर के जो एडिटोरियल आया है हम उसकी भी यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। चमगादड़ पारिस्थितिक तंत्र के लिए कितने महत्वपूर्ण है इसको लेकर के जो एडिटोरियल आया है हम उसकी भी यहाँ पे चर्चा करेंगे। और राजधानी दिल्ली में प्रदूषण के क्या कारण हैं इसको लेकर के जो न्यूज आया है हम उसकी भी यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। सबसे अंतिम में इन विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर भी हम चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सत्र को। आज के पेपर के पेज नंबर सिक्स पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है एक्सेप्शन टू द रूल और ये टॉपिक जिस पेपर टू पॉलिटी से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि रविवार को सरकार के द्वारा दो अध्यादेश लाया गया था जिसके अनुसार CBI और ED के जो निदेशक हैं उनका कार्यकाल तीन साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। इन अध्यादेशों के मुताबिक अब प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ED और CBI के निदेशकों का कार्यकाल पांच साल हो सकता है। और आपको ये ध्यान में रखना है कि अभी तक इन पदों पर अधिकतम कार्यकाल दो साल का ही होता था और इसी को लेकर के यहाँ पे चर्चा किया गया है और लेखक के द्वारा ये समझाने का प्रयास किया गया है कि किस तरीके से ये जो विस्तार दिया गया है कार्यकाल का CBI और ED के निदेशकों को, यह उनकी स्वायत्तता से समझौता है और वह खुल करके काम नहीं कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सरकार के द्वारा दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना यानी कि डीएसपी अधिनियम और केंद्रीय सतर्कता आयोग सीवीसी अधिनियम में संशोधन किया गया है ताकि सरकार दो साल के कार्यकाल पूरा होने के बाद इन दोनों प्रमुखों को एक साल के लिए अपने पद पर रखने की शक्ति उन्हें मिल जाए। और इसके बाद यहाँ पर यह कहा गया है कि एक साल का विस्तार देने के बाद यह जो विस्तार है वह तब तक बढ़ाया जा सकता है जब तक कि अधिकारी एजेंसियों के प्रमुख के रूप में पांच साल पूरा नहीं कर लेते, यानी कि दो साल का कार्यकाल खत्म होने के बाद उन्हें एक एक साल करके तीन सालों तक उनके कार्यकाल को बढ़ाया जा सकता है, यानी कि इनके जो प्रमुख है वह पांच वर्षों तक प्रमुख के रूप में काम कर सकते हैं। यहाँ पर यह समझाने का प्रयास किया गया है कि सरकार के द्वारा ये जो काम किया गया है वह सुप्रीम कोर्ट के विनीत नारायण बनाम भारत संघ का जो मामला था 1997 में और उसमें जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसले लिए थे उसकी भावना के खिलाफ जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के लिए। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि विनीत नारायण बनाम भारत संघ का जो मामला था उसी में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि CBI और ED के जो निदेशक होंगे उनका न्यूनतम कार्यकाल कम से कम दो सालों का होना चाहिए। और यहाँ पर ये जो न्यूनतम कार्यकाल तय किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, वह उनके अचानक हस्तांतरण को रोकने के लिए किया गया था। आप सभी को पता होगा कि जब भी CBI और ED के द्वारा कुछ ऐसे मामलों में जांच की जाती है जो तत्कालीन शासन के हितों के खिलाफ जाता है, तो वहां पर अक्सर देखा जाता है कि यहां पर अधिकारियों का हस्तांतरण कर दिया जाता है। और इसी को रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा विनीत नारायण बनाम भारत संघ के मामले में यह कहा गया कि CBI और ED के जो निदेशक होंगे उनका न्यूनतम कार्यकाल दो साल का होना ही चाहिए। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने अधिकतम कार्यकाल की चर्चा नहीं की थी और इसी का फायदा उठाते हुए सरकार ने इन अध्यादेशों को ला करके इन दोनों प्रमुखों के कार्यकाल को पांच साल करने का फैसला लिया है। इस एडिटोरियल में समझाने का प्रयास किया गया है कि जो ED के वर्तमान निदेशक है संजय कुमार मिश्रा, उन्हें कुछ दिनों पहले ही कार्यकाल में विस्तार दिया गया था। आपको ये पता होना चाहिए कि ED के निदेशक के रूप में संजय कुमार मिश्रा को 19 नवंबर 2018 को नियुक्त किया गया था और उनका जो दो साल का कार्यकाल था वह नवंबर 2020 में समाप्त होने वाला था। लेकिन राष्ट्रपति के द्वारा उनके कार्यकाल को एक साल के लिए बढ़ा दिया गया, यानी कि जो उनका कार्यकाल है वह 19 नवंबर 2021 तक के लिए बढ़ गया। यहां पर जब यह मामला सुप्रीम कोर्ट के पास गया तो सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के आदेश में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा विनीत नारायण बनाम भारत संघ के मामले में यह साफ-साफ कहा गया था कि CBI और ED के निदेशकों का न्यूनतम कार्यकाल दो साल से कम नहीं होना चाहिए। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अधिकतम कार्यकाल को लेकर के कोई बात नहीं कही गई थी और इसी के कारण सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के इस फैसले में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया। हालांकि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण बातें कही गई हैं जिसको कि आपको ध्यान में रखना है। यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह साफ किया गया कि किसी भी अधिकारी को उनके रिटायरमेंट से पहले अगर कार्यकाल का विस्तार देना है तो यह विस्तार केवल दुर्लभ और असाधारण मामलों में ही किया जाना चाहिए। यहां पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह कहा गया कि सीवीसी के अधिनियम धारा 25 ए के तहत एक समिति का गठन किया जाना चाहिए। उसके सामने कार्यकाल के विस्तार के कारणों को दर्ज करना चाहिए और जांच पूरा करने के नाम पर इन अधिकारियों के कार्यकाल को विस्तार दिया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक और बात कही गई। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये कहा गया कि जो कार्यकाल का विस्तार है वह अल्प अवधि के लिए ही होना चाहिए। जैसा कि मैंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सरकार के आदेश में हस्तक्षेप नहीं किया गया था, लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह साफ कर दिया गया था कि इस तरह का जो कार्यकाल का विस्तार है वह दुर्लभ और असाधारण मामलों में ही किया जाना चाहिए। और उस समय भी सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि जो ED के निदेशक है संजय कुमार मिश्रा, उन्हें जो है 2021 के बाद कोई भी कार्यकाल का विस्तार नहीं मिलेगा। और इन्हीं सभी बातों को यहाँ पर दर्शाते हुए लेखक के द्वारा ये कहा गया है कि यहाँ पर जो सरकार के द्वारा ये अध्यादेश लाया गया है वह कहीं ना कहीं ED और CBI के स्वायत्तता से समझौता है। एक्सटेंशन को पाने के लिए इन अधिकारियों के द्वारा ऐसे मामलों की निष्पक्ष जांच नहीं की जा सकेगी जहां पर सरकार के हितों को नुकसान पहुंचता हो। और यहां पर जो सरकार के द्वारा जो अध्यादेश लाया गया है वह कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट की जो भावना थी विनीत नारायण बनाम भारत संघ के मामले में उसके खिलाफ है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है ये, और यहाँ पर जिस संदर्भ में बात की गई है उसको समझना बहुत ही आवश्यक है और उसी को ध्यान में रखते हुए आप इस एडिटोरियल को पढ़ेंगे। आइए एक और न्यूज़ पर हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 6 पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है Pegasus inquiry must reverse the chilling effect, और ये टॉपिक जीएस पेपर 2 गवर्नेंस और जीएस पेपर 3 सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 27 अक्टूबर 2021 को भारत के मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना के नेतृत्व में न्यायालय की एक खंडपीठ के द्वारा पेगासस मामले की जांच करने के लिए एक 3 सदस्यीय स्वतंत्र विशेषज्ञ समिति का गठन किया गया है। आप यहां पर उनके नामों को देख सकते हैं। इन पर हमने पहले भी चर्चा किया है, लेकिन इस एडिटोरियल को पढ़ते वक्त आप इनके नामों को जरूर रिवाइज कर लेंगे। जैसा कि मैंने कहा कि यहाँ पर 3 सदस्यीय विशेषज्ञ समिति का गठन किया गया है और इनके कामकाज को रिव्यू करने के लिए जस्टिस आर वी रविंद्रन को रखा गया है और उन्हें असिस्ट करने के लिए आलोक जोशी और संदीप ओबराय की एक टीम को भी रखा गया है जो कि जस्टिस आर वी रविंद्रन को इस मामले में उनकी सहायता करेंगे। तो यहाँ पर ये 6 मेंबर हैं जिनको कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पेगासस मामले की जांच का जिम्मा सौंपा गया है। और इसी मामले को लेकर के यहाँ पे चर्चा किया गया है और कहा गया है कि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पेगासस जासूसी मामले की जांच के लिए आदेश दिए गए हैं, यह हमारे देश में पहली बार हुआ है और इसका जो इफेक्ट है वो भारत की राजनीति पर बहुत दूर तक दिखने वाला है। इस एडिटोरियल में उन सभी बातों की चर्चा की गई है जिस पर हमने पहले भी चर्चा किया है। यहाँ पर प्राइवेसी का मुद्दा, फ्रीडम ऑफ स्पीच का मुद्दा उठाया गया है और कहा गया है कि जिस तरीके से सरकार के द्वारा पेगासस मामले में न्यायालय में चुप्पी साधी गई है। राष्ट्रीय सुरक्षा के नाम पर न्यायालय को कुछ भी बताने से इनकार कर दिया गया था। उसको देखते हुए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये जो इंक्वायरी की जा रही है वह भारत के लोगों में भारत के संविधान के प्रति जो उनकी आशा है उसको और प्रगाढ़ करता है। और उसी को लेकर के यहाँ पर इन सभी बातों को समझाने का प्रयास किया गया है कि किस तरीके से इस पूरे मामले में जो सरकार की भूमिका है वह काफी संदेह से घिरी हुई है। जैसा कि मैंने कहा कि केंद्र सरकार के द्वारा इस सवाल पर लगातार चुप्पी साधे रखी गई कि उसने सैकड़ों निर्दोष गैर आरोपी नागरिकों की निजता पर हमला किया है या नहीं किया है, या फिर जो खुफिया जानकारी एकत्र की गई है उसका जो इस्तेमाल है वो सरकार के द्वारा किस तरीके से किया गया है। आपको ये ध्यान में रखना है कि इस मामले में न्यायालय ने सरकार के उस अनुरोध को ठुकरा दिया जिसमें सरकार ने जांच समिति के गठन करने की अनुमति देने के लिए न्यायालय से कहा था, क्योंकि यहां पर न्यायालय का यह मानना था कि सरकार का जो रोल है इस मामले में वो काफी संदेहपूर्ण है और इसीलिए जो अभियुक्त है वह जांचकर्ताओं का चयन नहीं कर सकता। तो यहां पर जिस तरीके कठोर फैसले लिए गए हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वह काफी सराहनीय हैं। और यहां पर लेखक के द्वारा कहा गया है कि ऐसा जो फैसला है वह कहीं ना कहीं भारत के लोगों का सुप्रीम कोर्ट के ऊपर और संविधान के ऊपर जो उनका विश्वास है उसे और प्रगाढ़ करता है और हमारे देश में कानून के शासन की रक्षा के लिए ऐसा बहुत ही जरूरी था। आप सभी को यह ध्यान में रखना है कि मई 2019 में ही व्हाट्सएप के द्वारा इस स्पाईवेयर के बारे में जानकारी दी गई थी और भारतीयों के प्रभावित होने का जो तथ्य है वह नवंबर 2019 में कानून मंत्री ने भी स्वीकार किया था। व्हाट्सएप ने 2019 में ही सरकार को सूचित किया था कि कम से कम 121 ऐसे भारतीय नागरिक हैं जिन्हें इस स्पाईवेयर के द्वारा निशाना बनाया गया है, लेकिन फिर भी सरकार ने यहां पर कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी थी। यहां पर गोपनीयता के अधिकार की चर्चा की गई है। यहां पर कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 2017 में ही अपने ऐतिहासिक आदेश में यह घोषणा कर दिया गया था कि निजता का अधिकार मानव अस्तित्व, मानव गरिमा और उसकी स्वायत्तता के लिए आवश्यक है और अगर सरकार को किसी मामले में जासूसी करना है तो उसे इन तीन आधारों पर उचित ठहराया जा सकता है। यहाँ पर पहला आधार यह होना चाहिए कि जासूसी का काम जो है वह कानून के दायरे में रह करके करना चाहिए सरकार को। दूसरा यहाँ पर कारण यह बताया गया है कि अगर आवश्यकता हो तभी जासूसी का इस्तेमाल करना चाहिए और केवल तभी इसका इस्तेमाल करना चाहिए जब अन्य साधन उपलब्ध ना हो। और यहाँ पर जो जासूसी है वह अनुपातिक होना चाहिए। कहने का ऐसा ये है कि जितना आवश्यक है उतना ही किसी व्यक्ति की जासूसी होनी चाहिए। और तीसरी बात यहाँ पर यह कही गई थी कि अगर राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला है, यानी कि देश हित में अगर जरूरी है, तो यहाँ पर किसी व्यक्ति की जासूसी सरकार के द्वारा किया जा सकता है। लेकिन पेगासस मामले में यह देखा गया है कि बहुत सारे ऐसे लोगों पर जासूसी किया गया है जिनका कि राष्ट्रीय सुरक्षा से दूर दूर तक का लेना देना नहीं है। यहाँ पर सबसे अंतिम में यह कहने का प्रयास किया गया है कि पेगासस मामले में जिस तरीके से इस स्पाईवेयर का उपयोग किया गया है वह न केवल भाग तीन में दिए गए अधिकारों का उल्लंघन है, बल्कि प्रेस की स्वतंत्रता का उल्लंघन है, विपक्ष द्वारा असंतोष की अभिव्यक्ति और राज्य की असंवैधानिक कार्रवाई को अदालतों में चुनौती देने के लिए वकीलों की निर्दयता के लिए एक गंभीर झटका है। और यहाँ पर लेखक के द्वारा ये कहा गया है कि यह लोकतंत्र को कमजोर करता है और निर्वाचित नेताओं को पूर्ण तानाशाह में परिवर्तित करता है। और इसको देखते हुए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अपनी निगरानी में जिस तरीके से इसकी जांच का फैसला लिया गया है वह कहीं ना कहीं भारत में कानून के शासन की संवैधानिक योजना को पुनर्जीवित करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है। हालांकि हमने इस पर बहुत सारी चर्चाएं की हैं, लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है इसकी जांच कराने का और अपने अंतर्गत जांच कराने का ये बहुत ही बड़ा फैसला है और इससे कहीं ना कहीं सरकारों के द्वारा जो मनमानी की जाती है उस पर रोक लगेगी और जनता का जो विश्वास है हमारे संविधान में, हमारे कानून में, उसे भी बढ़ावा दिया जाएगा। आइए एक और न्यूज़ की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर सेवन पर एक न्यूज़ आया जिसका शीर्षक है the EU role in the Indo Pacific और ये टॉपिक जिस पेपर टू इंटरनेशनल रिलेशन से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर यूरोपीय यूनियन के द्वारा इंडो-पैसिफिक को लेकर के जो भविष्य की बातें कही जा रही हैं उसको लेकर के चर्चा किया गया है और इंडो-पैसिफिक में यूरोपियन यूनियन के देशों का क्या रोल हो सकता है उसको लेकर के चर्चा किया गया है। यहाँ पर यह बताने का प्रयास किया गया है कि अगर यूरोपीय यूनियन चीन के खिलाफ अधिक मुखर होकर के बोलेगा और भारत के साथ अगर अधिक सहयोग करता है तो यूरोपीय यूनियन का जो स्थिति है इंडो-पैसिफिक में वह सुविधाजनक बन सकता है।
कहने का आशय ये है कि यूरोपीय यूनियन को चीन के खिलाफ अधिक मुखर होकर के बातें करनी चाहिए और अगर इंडो-पैसिफिक में अपना प्रभाव बढ़ाना है यूरोपीय यूनियन के देशों को, तो यहाँ पर उसे भारत के साथ मिलकर के काम करना चाहिए। जिस तरीके से अमेरिका, यूके, ऑस्ट्रेलिया और जापान के द्वारा इंडो-पैसिफिक में चाइना को जवाब देने के लिए संगठन बनाए गए हैं, उसी तरीके से यूरोपीय संघ को भी भारत का सहयोग करते हुए अपनी स्थिति इंडो-पैसिफिक में मजबूत बनानी चाहिए। यहाँ पर यह कहा गया है कि जो यूरोपीय यूनियन है वह पहले से ही हिंद महासागर के जो तटवर्ती देश हैं, जो आसियान के देश हैं और प्रशांत में जो द्वीपीय देश हैं, उनके साथ उसके संबंध जो है वो बहुत अच्छे हैं और उसका उपयोग करते हुए वह यहाँ पर अपनी स्थिति को और मजबूत कर सकता है। इस एडिटोरियल में सबसे इंपॉर्टेंट बात है वह है approach to China and India. ये जो पार्ट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ईयू के जो बहुत सारे देश हैं वह अभी भी चाइना को जो है एक थ्रेट मानने से इनकार करते हैं। भारत और चीन के लिए जो दृष्टिकोण है यूरोपीय यूनियन का देशों का वह विभाजित है। बहुत सारे देश जो है वह चीन को एक महान आर्थिक अवसर के रूप में देखते हैं, लेकिन जो अन्य देश हैं वह चीन को एक चुनौती के रूप में देखते हैं और वह इससे पूरी तरीके से सचेत हैं। और यहाँ पर जो विभाजन है उसको लेकर के चिंता जाहिर की गई है और कहा गया है कि जिस तरीके से चीन को घेरने के लिए भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और यूके के द्वारा मिलकर के इंडो-पैसिफिक में काम किया जा रहा है, उसी तरीके से यूरोपीय यूनियन के देशों को इन सभी देशों के साथ मिलकर के काम करना होगा, तभी जाकर के जो यूरोपीय यूनियन का रोल है वह इंडो-पैसिफिक में और मजबूत हो पाएगा। यहाँ पर भारत को लेकर के ये बात कही गई है कि यूरोपीय यूनियन का जो भविष्य की रणनीति है वह भारत के लिहाज से बहुत ही अच्छा है। आप सभी जानते हैं कि भारत का जो संबंध है यूरोपीय यूनियन के साथ वो काफी अच्छा है। भारत जो है टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, एनर्जी के क्षेत्र में, व्यापार के क्षेत्र में ईयू के साथ अच्छे संबंध रखता है और यहाँ पर अगर यूरोपीय यूनियन इंडो-पैसिफिक में अपना प्रभाव बढ़ाने का प्रयास करता है तो भारत के लिए कहीं ना कहीं अच्छे संकेत हैं। यहाँ पर यह बताने का प्रयास किया गया है कि यूरोपीय यूनियन एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक पावर है और उसका इस्तेमाल करते हुए यूरोपीय यूनियन के देशों को ऑस्ट्रेलिया के साथ, इंडोनेशिया के साथ, न्यूजीलैंड के साथ, जो भी यहाँ पर मेजर इकोनॉमी है उसके साथ इकोनॉमिक पार्टनरशिप को लेकर के चर्चा करनी चाहिए। इसी तरीके से ईस्ट अफ्रीका के देशों के साथ भी यूरोपीय यूनियन इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट कर सकता है। क्लाइमेट चेंज को लेकर के बहुत सारे देशों का वह विश्वास जीत सकता है। वह अफ्रीका के देशों को, एशिया प्रशांत के देशों को फाइनेंशियल सपोर्ट कर सकता है, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर कर सकता है और इस तरीके से सहयोग के माध्यम से यूरोपीय यूनियन जो है इंडो-पैसिफिक में खुद को काफी मजबूत कर सकता है, जिसकी चर्चा जो है इस एडिटोरियल में किया गया है। तो इन सभी बातों को ध्यान में रख करके इस एडिटोरियल को पढ़ना है, काफी इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है। आइए एक और न्यूज़ की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 6 पर एक एडिटोरियल आया जहां पर चमगादड़ों की भूमिका को लेकर के चर्चा किया गया है। किस तरीके से चमगादड़ हमारे पारिस्थितिक तंत्र के लिए महत्वपूर्ण है उसको लेकर के चर्चा किया गया है। यहाँ पर यह बताने का प्रयास किया गया है कि भारत में चमगादड़ की लगभग 128 प्रजातियां पाई जाती हैं और दुनिया भर में चमगादड़ों की 1200 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं। ये चमगादड़ खेतों, जंगलों, घास के मैदानों और हमारे घरों के आसपास के कीड़ों को खा जाते हैं, जिनमें कृषि कीट और रोग पैदा करने वाले मच्छर भी शामिल हैं। कुछ चमगादड़ फूलों को परागित करते हैं, फल खाते हैं, केले, अमरूद, काजू, आम, अंजीर, महुआ और अन्य फलों की जंगली किस्मों सहित कई महत्वपूर्ण पेड़ प्रजातियों के बीज को आसपास के इलाके में फैलाते हैं। यहाँ पर थाईलैंड के एक अध्ययन का जिक्र किया गया है जिसमें कहा गया है कि चमगादड़ की सिर्फ एक प्रजाति के द्वारा किए गए कीट बायो कंट्रोल से प्रतिवर्ष 2900 टन चावल के नुकसान को रोका जाता है। अगर हम इसकी कीमत को देखें तो यह 1.2 मिलियन डॉलर के बराबर है और सालाना 26,200 लोगों के लिए इससे भोजन की व्यवस्था इससे भोजन की व्यवस्था की जा सकती है। तो यहाँ पर यह समझाने का प्रयास किया गया है कि चमगादड़ जो है हमारे पारिस्थितिक तंत्र के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। उनके द्वारा जिस तरीके से कीटों का बायो कंट्रोल किया जाता है उससे मानव को फायदा ही होता है। लेकिन दुर्भाग्य से इन महत्वपूर्ण भूमिकाओं के बावजूद चमगादड़ को सभी जानवरों में सबसे गलत समझा जाता है। जिस तरीके से यह वैज्ञानिक प्रमाण बढ़े हैं कि चमगादड़ में अनेकों वायरस पाए जाते हैं, उससे चमगादड़ों को गलत समझा जा रहा है। लोगों में उनके प्रति भय का वातावरण बनता जा रहा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि चमगादड़ की एक महत्वपूर्ण और अनूठी विशेषता यह है कि वह कई रोगजनक वायरस जैसे नीपा, हेड्रा, मालबर्ग, इबोला और कोरोना वायरस के लिए जाने जाते हैं। लेकिन विषाणुओं का भंडार होने के बावजूद चमगादड़ कभी भी बीमार नहीं पड़ते। यहां पर इस बात को समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर इतने सारे वायरस होने के बावजूद चमगादड़ जो है वो कभी बीमार क्यों नहीं पड़ते। यहाँ पर कहा गया है कि उड़ान यानी कि फ्लाइंग जो है यह बहुत ही तनावपूर्ण काम है और इसके परिणाम स्वरूप जो जहरीले उप उत्पाद पैदा होते हैं उनके शरीर में, वह उनके सेल सामग्री को नुकसान पहुंचा सकते हैं और इसी के कारण चमगादड़ ने अपनी प्रतिरक्षा प्रणाली को दबाकर इस तरह के नुकसान से बचने के लिए एक तंत्र विकसित किया है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो चमगादड़ को एक बहुत ही तगड़ी प्रतिरक्षा प्रणाली विरासत में मिली है जो उन्हें वायरस से बचाती है। यह प्रतिरक्षा प्रणाली उनके उम्र को भी धीमा कर देती है और वह लंबे समय तक जीवित रहते हैं। और यहाँ पर यह कहा गया है कि उनका जो शारीरिक आकार होता है उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो वे अपने शरीर के आकार वाले अन्य जानवरों की तुलना में लंबे समय तक जीवित रहने वाले प्राणी हैं। तो इस तरह की कुछ विशेष बातों को यहाँ पर बताने का प्रयास किया गया है और यह समझाने का प्रयास किया गया है किस तरीके से चमगादड़ जो है, जिसे कि अभी हीन भावना से देखा जा रहा है, वह इतने हीन नहीं होते हैं। उनके द्वारा हमारा सहायता किया जाता है, हमारे पारिस्थितिक तंत्र के लिए वे बहुत ही आवश्यक हैं। यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण चर्चा की गई है, study of human bat interference. यहाँ पर कहा गया है कि सदियों से चमगादड़ और मानव एक साथ रहते आए हैं, लेकिन यह पहली बार देखा जा रहा है जब चमगादड़ों से बहुत ही भारी मात्रा में वायरस जो है वह मानवों को इफेक्ट कर रहे हैं। और कहीं ना कहीं इसके लिए जो मानव और चमगादड़ का जो इंटरफेरेंस है वह जिम्मेदार है। यहाँ पर कहा गया है कि आबादी बढ़ने के साथ-साथ जिस तरीके से मानवों के द्वारा चमगादड़ों के निवास स्थान को खत्म किया गया है, जिस तरीके से मानव उनके पास पहुंचे हैं, उसी के कारण चमगादड़ में जो रहने वाले वायरस हैं उनका विस्तार मनुष्यों में हो रहा है। यहाँ पर जिस तरीके से मानव और चमगादड़ के बीच में इंटरफेरेंस हुआ है, इसको समझाने के लिए नागालैंड के बोमर कबीले का एग्जाम्पल लिया गया है। आप सभी को ध्यान में रखना है कि नागालैंड में पाए जाने वाले बोमर कबीले पारंपरिक रूप से कई वर्षों से वहां पर एक जश्न मनाते हैं और इस जश्न में मीमी नामक स्थान, यानी कि वो स्थान जहां पर चमगादड़ रहते हैं, यानी कि जो गुफा होती है, उसे जो है धुओं से भर दिया जाता है, जिसके कारण चमगादड़ जो है इन गुफाओं से बाहर निकलते हैं और जब ये बाहर निकलते हैं तो बोमर कबीले के द्वारा इन चमगादड़ों को मारा जाता है और उसे खाया जाता है। इस प्रक्रिया में चमगादड़ उन्हें काटते हैं, खरोंचते हैं, फिर भी बोमर कबीले में कोई भी बड़ी बीमारी का प्रकोप नहीं देखा गया है। और इसको लेकर के यहाँ पर अध्ययन करने की जरूरत है कि आखिर बोमर कबीले में चमगादड़ को खाने के बावजूद कोई भी बड़ी बीमारी किस तरीके से नहीं फैली है। तो इन सभी बातों को यहाँ पे समझाने का प्रयास किया गया है और सबसे अंतिम भाग में बताया गया है कि जो चमगादड़ और मानवों के बीच में जो बैलेंस है उसे यहाँ पर फिर से बनाने की जरूरत है, यानी कि चमगादड़ों का जो निवास स्थान है हमें उसके पास नहीं जाना चाहिए, हमें उनके निवास स्थान को खत्म नहीं करना चाहिए, जिससे उनमें जो पाए जाने वाले वायरस हैं उनका जो विस्तार है वो मानवों में कम हो पाए।
आइए एक और न्यूज़ की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर टेन पर एक न्यूज़ आया जिसका शीर्षक है urban factor not farm fire causes of pollution, और ये टॉपिक जीएस पेपर थ्री इन्वायरमेंट से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली में इन दिनों जो एयर पोल्यूशन है उसका काफी बुरा हाल है और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार के द्वारा ये कहा गया है कि शहरी कारक जैसे निर्माण गतिविधियां, उद्योग, वाहनों से निकलने वाला धुआं, सड़क की धूल वास्तव में दिल्ली में प्रदूषण के प्रमुख कारण है, ना कि किसानों के द्वारा जलाई गई पराली। और यहाँ पर डेटा देते हुए केंद्र सरकार ने कहा है कि पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के खेतों में जो पराली जलाई जाती है उससे दिल्ली के प्रदूषण में केवल दस प्रतिशत का ही योगदान दिया है। और यहाँ पर जो उद्योग है, धूल है, वाहन और निर्माण है, उसके द्वारा छिहत्तर प्रतिशत जो है प्रदूषण दिल्ली में फैलाया जाता है। और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इन डेटास को देखते हुए यह कहा गया है कि केंद्र सरकार और दिल्ली सरकार जो रियल मुद्दे हैं पोल्यूशन के उसको छोड़ करके सारा का सारा जो ब्लेम है वह किसानों पर डालना चाहती है। और यहाँ पर केंद्र सरकार और दिल्ली सरकार को जल्द से जल्द दिल्ली के पोल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए पंजाब, दिल्ली, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के साथ मिलकर के एक बैठक करनी चाहिए और एक ऐसा प्लान बनाना चाहिए जिससे कि दिल्ली में जो बढ़ता प्रदूषण है उसे रोका जा सके। तो यहाँ पर जिस तरीके से दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार के द्वारा वायु प्रदूषण को हल्के में लिया गया है उसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने काफी सख्त रूप अपनाया है और दोनों सरकारों को जल्द से जल्द एक ऐसा प्लान तैयार करने के लिए कहा है जिससे कि पोल्यूशन का जो निदान है वो हो सके। हर साल दिल्ली वालों को नवंबर दिसंबर के महीने में इस तरह के पोल्यूशन का सामना करना पड़ता है और हर साल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिल्ली और केंद्र सरकार को यह निर्देश दिया जाता है कि वह जल्द से जल्द पोल्यूशन को रोकने की कार्रवाई करे। आइए अब आज के समाचारों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, निजता के अधिकार और राष्ट्रीय सुरक्षा के बीच संतुलन बनाने की तत्काल आवश्यकता है। क्या आप इस कथन से सहमत हैं? इसे प्राप्त करने के लिए उपयुक्त तरीकों का सुझाव दें। जब आप इसके उत्तर को लिखेंगे तो यहाँ पर आप भूमिका में पेगासस मामले की चर्चा कर सकते हैं और मुख्य भाग में सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा निजता के अधिकार को लेकर के जो बातें कही गई हैं उसका भी आप यहाँ पर उल्लेख कर सकते हैं। इसके अलावा राष्ट्रीय सुरक्षा और निजता के बीच किस तरीके से संबंध स्थापित किए जा सकते हैं उस पर आप चर्चा कर सकते हैं और यहाँ पर आप अपने उपाय भी सुझा सकते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लिखने का प्रयास करेंगे। इस पर हमने काफी चर्चा की है।
आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत में प्रदूषण की समस्या तब तक हल नहीं होगी जब तक हम इसे एक चुनौती के रूप में स्वीकार नहीं कर लेते। इस कथन के आलोक में भारत में प्रदूषण की समस्या को रोकने के उपाय सुझाइए। तो जब आप इसके उत्तर को लिखने का प्रयास करेंगे तो यहाँ पर आप भूमिका में दिल्ली सहित भारत में जो वायु प्रदूषण बढ़ रहा है उसकी समस्या का सबसे पहले उल्लेख करेंगे और उसके मुख्य भाग में किस तरीके से केंद्र और राज्य सरकारें प्रदूषण को रोकने में नाकाम रही हैं उसका उल्लेख करेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर यह समझाने का प्रयास करेंगे कि किस तरीके से प्रदूषण को रोकने के लिए कदम उठाए जा सकते हैं। यहाँ पर आप कदमों की चर्चा करें। आशा करता हूं कि आपको आज का यह समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। सारे टॉपिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप जरूर इनको रिवाइज कर लेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं समाचार विश्लेषण के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।